सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपकी लोअर बॉडी में जो जॉइंट्स हैं, आपके हिप जॉइंट, आपके नी जॉइंट, आपके एंकल जॉइंट्स, उनकी फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है? आपके हिप्स में स्ट्रेंथ भी नहीं है, आपके एंकल जॉइंट्स में स्ट्रेंथ नहीं है, आपका जो भोजन है वो अच्छे से नहीं पचता है, आपको इंडाइजेशन की समस्या रहती है, आप ब्रह्मचर्य का पालन नहीं कर पाते हैं, या फिर आपको परेशानी आ रही है, आपको स्ट्रेस है, एंजाइटी है, डिप्रेशन की समस्या है, आपका कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा कम है, आप किसी भी काम पर, किसी भी चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते हैं, आप अपने ध्यान को एकाग्र नहीं कर पाते हैं। अगर आपको ये सारी समस्याएं आ रही हैं तो आज के इस अभ्यास में हम आपको एक ऐसे आसन के अभ्यास के बारे में बताने वाले हैं जो कि हेल्प करेगा आपकी इन सारी समस्याओं को दूर करने में, और साथ ही साथ इस आसन के और भी बहुत सारे लाभ आप सभी लोगों को मिलेंगे, जिसका कि नाम है half lotus tip toe pose. ये इस आसन का इंग्लिश नाम है। हिंदी में या संस्कृत में हम इस आसन को अर्ध बद्ध पदम पादंगुष्ठ आसन कहते हैं। तो चलिए, मैं अतुल मिश्रा siddhi yoga से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने half lotus tip toe pose के अभ्यास की तरफ। और इसका अभ्यास शुरू करने से पहले हम लोग अपने इस आसन की कॉन्ट्रा इंडिकेशंस को समझ लेते हैं कि किन किन लोगों को इस आसन के अभ्यास को अवॉइड करना है और किन को सावधानी के साथ करना है। तो सबसे पहली चीज़, अगर आपको आपकी लोअर बॉडी जॉइंट जैसे कि एंकल जॉइंट, नी जॉइंट और हिप जॉइंट से रिलेटेड कोई भी इंजरी है तो आपको इस आसन के अभ्यास को अवॉइड करना है। अगर कोई सीवियर इंजरी है तो ठीक है। अगर आपको थोड़ा बहुत पेन है आपके नी जॉइंट में या फिर हिप जॉइंट में तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा पुश आपको नहीं करना है। साथ ही साथ अगर आपको लो ब्लड प्रेशर की समस्या है तो भी आपको इस आसन के अभ्यास को बड़ी ही सावधानी के साथ करना है, क्योंकि यहाँ बैलेंसिंग आपको करनी पड़ती है और जब लो ब्लड प्रेशर रहता है तो हो सकता है कि आपको बैलेंसिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आए, आपका ब्लड प्रेशर और भी ज़्यादा लो हो सकता है। और साथ ही साथ अगर आपको आपके शोल्डर से रिलेटेड कोई इंजरी है, ठीक है ना, तो भी आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है इस आसन के अभ्यास को करते हुए। और अगर आपको अर्थराइटिस है, नी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा पेन है, ठीक है ना, अर्थराइटिस के कोई भी सिम्टम्स अगर आपको हैं या फिर किसी भी तरह की आपको कोई भी अर्थराइटिस की समस्या है तो आप प्लीज़ इस आसन के अभ्यास को अवॉइड करें।
तो चलिए दोस्तों, आप चलते हैं अभ्यास की ओर। तो ये आसन एक बैलेंसिंग आसन है, ठीक है, बैठकर करने वाले आसनों की कैटेगरी में आता है। तो पहले इस आसन के लिए जो प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है वो हम कर लेते हैं कि क्या-क्या प्रिपरेशन हमको करनी है इस आसन के अभ्यास के लिए। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को दोनों पैरों को सीधा करके सामने की तरफ बैठना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग प्रिपरेटरी करते हैं अपने half lotus tip toe pose के लिए, ठीक है। तो हमें half lotus tip toe pose है, तो इसमें हम आसन के अभ्यास, जो आसन है उसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला है हाफ लोटस, दूसरा है टिप टो। तो पहले हम प्रिपरेटरी करेंगे हाफ लोटस। हमें पहले हाफ लोटस पोज की तैयारी करनी है, हाफ लोटस पोज की प्रैक्टिस करनी है। तो दाएं पैर को बेंड करेंगे और दाएं पैर की, दाएं पैर को अपने बाएं पैर की थाई पर रखेंगे। तो इस तरीके से हमें हाफ लोटस के लिए प्रिपरेशन करनी है। तो आपको अपने नी को अप एंड डाउन मूव करना है। ये हेल्प करेगा आपके एंकल जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने के लिए। अगर आप अपने अपोजिट, आपका जो फीट है उसको अपनी अपोजिट थाई पर नहीं रख पा रहे हैं और आपका नी बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है ना, आपकी एंकल जॉइंट फ्लेक्सिबल नहीं है, तो आप इस आसन के अभ्यास को नहीं कर पाएंगे, बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी आपको बैलेंसिंग में। तो इसलिए आप इसको अप एंड डाउन मूव करके एंकल जॉइंट्स को थोड़ा सा फ्लेक्सिबल करना है। हर बार जब भी आप इस आसन के अभ्यास को करने का प्रैक्टिस करेंगे तो पहले आपको ये प्रिपरेटरी करनी है दाएं पैर के साथ और साथ ही साथ आपको बाएं पैर के साथ भी सेम प्रिपरेटरी करनी है। तो ये आपको इस तरीके से हाफ लोटस की प्रैक्टिस करनी है। तो ये हाफ लोटस पोज के लिए प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है, तो ये आपको करनी है जिससे कि आपके एंकल और नी जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाए। क्योंकि कभी क्या होता है कि अगर आप आसन का अभ्यास कर रहे हैं, ठीक है ना, हाफ लोटस टिप टो का, तो आपको एंकल जॉइंट में बहुत ज़्यादा पेन, पेन है, नी जॉइंट में बहुत ज़्यादा पेन है, जिसकी वजह से आप आसन के अभ्यास में नहीं रुक पाते हैं और आप बैलेंस नहीं कर पाते। क्योंकि अगर आपको दर्द रहेगा, पेन रहेगा, तो आप फोकस नहीं कर पाएंगे, और फोकस नहीं कर पाएंगे तो बैलेंस कैसे बनेगा आपका। तो इस तरीके से आपको प्रिपरेटरी कर लेनी है। साथ ही साथ हम लोग को बटरफ्लाई, बटरफ्लाई भी इस आसन के लिए बहुत अच्छी प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है। तो आप बटरफ्लाई की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपके नी जॉइंट, आपके एंकल जॉइंट और आपके हिप जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने के लिए बटरफ्लाई बहुत अच्छी प्रैक्टिस है। और इस आसन के अभ्यास के लिए आपके एंकल जॉइंट, नी जॉइंट और हिप जॉइंट्स की जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए ये प्रिपरेटरी प्रैक्टिस भी आपको करनी है, ठीक है। अब स्टॉप करेंगे, दोनों पैरों को सामने की तरफ सीधा कर देंगे। तो ये हमने प्रिपरेटरी प्रैक्टिस की हमारे अभ्यास के लिए, ठीक है। अब देखते हैं कि इस आसन के अभ्यास को आपको करना किस तरीके से है। आप बैठकर भी इस आसन के अभ्यास को शुरू कर सकते हैं, आप खड़े होकर भी इस आसन के अभ्यास को कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे करना है, सबसे पहले हम लोगों को अपने दोनों पैरों को पीछे की तरफ लेके आएंगे और वज्रासन की पोजीशन में बैठ जाना है। मैं आपको पहले साइड से दिखाता हूँ वज्रासन। आपको दोनों पैर के अंगूठों को मिला के रखना है, आपको हिप्स को अपने हील्स पर रख देना है, कमर को सीधा रखना है। तो ये वज्रासन की प्रैक्टिस है, ये भी आपके एंकल जॉइंट्स और नी जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो अगर आप वज्रासन में ही नहीं बैठ पा रहे हैं तो आप half lotus tip toe pose की प्रैक्टिस कैसे कर पाएंगे। तो वज्रासन की पोजीशन आपको पहले चेक करनी है, आप वज्रासन में अच्छे से बैठ पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, दोनों पैर के अंगूठों और उंगलियों को अंदर की तरफ टक करना है। फिर आपको पहले बैलेंस बनाना है टिप टो पोज। ठीक है, हमने अपने आसन को दो पार्ट में डिवाइड किया था, half lotus tip toe pose था, तो पहले हाफ लोटस की हमने प्रैक्टिस की, अब हम टिप टो पोज की प्रैक्टिस कर रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारा टिप टो पोज है, हम दोनों पैरों पर बैलेंस कर रहे हैं, दोनों पैर के अंगूठों और उंगलियों पर बैलेंस कर रहे हैं, टिप टो पोज है। जबकि हाफ लोटस में हमारा एक पैर जो रहता है वो हाफ लोटस की पोजीशन रहता है और दूसरे पैर पर हम बैलेंस करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ये प्रैक्टिस करनी है। अगर आप बैलेंस नहीं बना पा रहे हैं यहाँ पर तो आप ब्लॉक्स को ले लीजिए, दोनों हाथों को ब्लॉक्स के ऊपर रख सकते हैं, इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप एक हाथ को यहाँ रखिए, फिर आप दूसरे हाथ को यहाँ पर रखिए, तो इस तरीके से आपको टिप टो पोज की प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके से जब आप लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं तो हमारा जो हाफ लोटस है वो हमने प्रैक्टिस कर ली है, प्रिपरेटरी टिप टो पोज की हमने प्रैक्टिस कर ली है। आप चलते हैं half lotus tip toe pose की तरफ। ठीक है, तो मैं फेस सामने की तरफ कर लेता हूँ जिससे कि आ, आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। तो आपको टिप टो पोज की प्रैक्टिस करनी है, दोनों ब्लॉक्स को इस तरीके से रखिए। ठीक है, दाएं पैर के साथ हाफ लोटस और बाएं पैर के साथ टिप टो पोज की प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, तो कैसे आप अपने दाएं पैर को अपने बाएं पैर की थाई पर इस तरीके से आपको रखना है। ठीक है, और आपका जो नी है वो नीचे की तरफ जाना चाहिए, जिससे कि हम मैंने आपको बताया था कि अगर आपके एंकल जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी, नी जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी नहीं है तो आपकी पोजीशन इस तरीके से रहेगी, आपका घुटना नीचे नहीं जाएगा। तो इसलिए आपको हाफ लोटस की प्रिपरेटरी प्रैक्टिस करनी बहुत ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, तो अच्छे से रख लीजिए, नी को नीचे की तरफ प्रेस करेंगे। अब कमर को सीधा रखना है, आप आगे की तरफ झुक के इस तरीके से नहीं करेंगे। ठीक है, कमर को सीधा रखना है, दोनों हाथों को ब्लॉक्स पर रखिए। तो पहले ब्लॉक के साथ आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि एक पैर पर बैलेंस करना थोड़ा सा टफ रहता है। ओके, तो इस तरीके से आपको ब्लॉक के साथ पहले प्रैक्टिस करनी है। आप चाहें तो एक हाथ को नमस्कार मुद्रा में हाफ इस तरीके से, दूसरे हाथ से आप बैलेंस बना सकते हैं। ठीक है, अगर आपके लिए पॉसिबल है तो आप दोनों हाथों को भी धीरे से नमस्कार मुद्रा में लाने का ट्राई करेंगे, बट अगर बैलेंस अच्छा नहीं है तो ट्राई नहीं करना है। दूसरी चीज़, बाई चांस है कि अगर आपके पास ब्लॉक नहीं है तो, तो आपको क्या करना है, दूसरी जो इसकी प्रिपरेटरी, आप चाहें तो अपने बाएं घुटने को नीचे रख दीजिए और आप इस तरीके से नमस्कार मुद्रा में बैलेंस बना सकते हैं। पर यहाँ पर भी थोड़ी बैलेंसिंग रहेगी, ठीक है ना। तो पहले आप घुटने को नीचे रख के थोड़ा सा बैलेंसिंग का ट्राई कर सकते हैं इस तरीके से। कमर सीधी रहेगी, ठीक है ना। बॉडी को आपको अलाइन रखना है, कमर को बिल्कुल सीधा रखना है, ठीक है। तो ये हमने दाएं पैर के साथ लोटस और बाएं पैर के साथ बैलेंसिंग किया। अब इसी तरीके से हमें इस आसन को दूसरी तरफ से भी करना होता है, यानी कि हमें बाएं पैर के साथ lotus pose, half lotus pose और दाएं पैर पर बैलेंस करना है, ठीक है। तो हम अपने पैर को बेंड करेंगे, अपोजिट थाई पर रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद ब्लॉक्स को हमें अपनी बॉडी के साइड से रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरे पैर के साथ हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। एक पैर के साथ बैलेंसिंग थोड़ी इजी रहती है कंपेयरिंग टू अदर, ठीक है। तो आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं।
किसी भी एक पॉइंट पर आपको कंसंट्रेट करना है। अगर आप अच्छे से ध्यान लगा पाते हैं, ठीक है, अगर आपका ध्यान अच्छे से लगता है तो आप आराम से अपने दोनों हाथों को नमस्कार मुद्रा में लाके बैलेंस कर सकते हैं। बट आपको ध्यान रखना है कि आपके जो पैर के अंगूठे और उंगलियां हैं उनको आपको अच्छे से ग्रिप बनानी है। तो ये जो आसन है ये आपके एंकल जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने में, आपके नी जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने में, आपके हिप जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने में और उसको मजबूत बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही साथ मैंने आपको बताया कि ये एक बैलेंसिंग पोज भी है, ठीक है। तो ये बैलेंसिंग पोज है तो आपके कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करता है, आपके डाइजेशन को बहुत अच्छा बनाता है, ठीक है ना। साथ ही साथ आपके स्पाइन के पोस्चर को इम्प्रूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो अगर आप ब्लॉक के साथ नहीं करना चाहते हैं, आप चाहें तो एक नी को नीचे रखें, आप चाहें तो दूसरे घुटने को भी नीचे रख के इस तरीके से नमस्कार मुद्रा में इस तरीके से प्रिपरेटरी भी कर सकते हैं। बट ये फाइनल पोज नहीं होगा, but as a option in the starting में आप अपनी एंकल जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने के लिए थोड़ा सा कम बैलेंसिंग रहेगा, बट यहाँ पर भी बैलेंसिंग काफ़ी रहता है। साथ ही साथ आपके टोज को काफ़ी अच्छा स्ट्रेच मिलता है, आपके एंकल जॉइंट्स को काफ़ी अच्छा स्ट्रेच मिलता है, ठीक है। अगर आपकी बैलेंसिंग धीरे धीरे इंप्रूव होती है तो ब्लॉक के साथ, फिर आप एक हाथ के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं, फिर आप दोनों हाथों के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस तरीके से ये आपका फाइनल पोज हो जाता है, ठीक है। तो वापस आने के लिए क्या करना होता है कि दूसरे पैर को आपको इस तरीके से रिलीज करना है। पहले टिपटो पोज में आते हैं, उसके बाद आप लोग वज्रासन में आते हैं, ठीक है। और वज्रासन में आने के बाद आपको अपने दोनों पैरों को सामने की तरफ सीधा कर देना होता है इस तरीके से। ब्लॉक्स को साइड रख दीजिए, ठीक है। तो जब भी आप इस आसन का अभ्यास करते हैं तो उसके बाद आपको अपने एंकल जॉइंट्स को रिलैक्स करना होता है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके आपको अपने नी जॉइंट्स को भी रिलैक्स करना होता है। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करने के बाद आप अपनी जो नी कैप्स हैं उनको भी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर सकते हैं अपने नी जॉइंट्स को रिलैक्स करने के लिए, क्योंकि काफ़ी प्रेशर आता है, काफ़ी अच्छे से स्ट्रेच होती हैं आपकी एंकल जॉइंट्स और नी जॉइंट्स की जो अराउंड मसल्स हैं, नी के अराउंड और एंकल के अराउंड काफ़ी अच्छे से स्ट्रेच होती हैं। तो दोस्तों ये हमने आपको बताया कि आप किस तरीके से अपने half lotus tip toe pose का अभ्यास कर सकते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर आप इस आसन का अभ्यास कर रहे हैं तो स्टार्टिंग में आप इस आसन के अभ्यास में 15 से 20 सेकंड तक रोक सकते हैं और आप इस आसन के 2 से 3 सेट आप कर सकते हैं। बट ध्यान रहे जो आपको स्टेप्स बताए हैं उन्हीं स्टेप्स के साथ आपको प्रैक्टिस करनी है। ये एक इंटरमीडिएट आसन है, ठीक है। तो अगर आप बिगिनर हैं तो जिस तरीके से हमने आपको बताया है एज अ बिगिनर आपको उन्हीं स्टेप्स को लेना है। थोड़ा टाइम लगेगा, धीरे धीरे जब आप प्रैक्टिस करेंगे बैलेंसिंग को इम्प्रूव होने में, नी जॉइंट्स और एंकल जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ने में, स्ट्रेंथ को बढ़ने में, बैलेंस को इम्प्रूव होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। जब आप एक हफ्ते दो हफ्ते तक दो से तीन सेट करेंगे एवरी डे रोज इस आसन के अभ्यास के, तो धीरे धीरे आप इस आसन को करने में निपुण हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस सारी जानकारी के साथ आप half lotus tip toe pose यानी कि अर्धबद्ध पदम पादांगुष्ठ आसन का अभ्यास कर पाएंगे और इस आसन से मिलने वाले सारे लाभों को आप ले पाएंगे। तो चलिए आप करिए इस आसन का अभ्यास। हम मिलते हैं आपसे अगले आसन के अभ्यास के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।